इकाई आठ। भूकंप ज्वालामुखीयता तथा पर्वत निर्माण अर्थक्वेक वॉल्केनिज्म एंड ओरोजनी भूकंप से तात्पर्य पृथ्वी के कंपन से है, जो पृथ्वी के अंतर्जात बल या बाह्य कारणों से होता है। साधारण अर्थों में भूकंप वो घटना है जिसमें पृथ्वी के क्रस्ट में हलचल होने से कंपन होता है। भूकंप का आविर्भाव जिस बिंदु पर होता है, उसे भूकंप मूल फोकस तथा सबसे पहले जिस स्थान पर भूकंपीय लहरों का अनुभव होता है, उसे भूकंप केंद्र एपिसेंटर कहते हैं। पृथ्वी की विपरीत सतह पर निर्मित केंद्र को विपरीत ध्रुव केंद्र एंटी सेंटर कहते हैं। भूकंपों का प्रभाव अत्यंत विनाशकारी होता है। सामान्यतः पृथ्वी के अंदर 50 से 100 किलोमीटर की गहराई पर भूकंप उत्पन्न होते हैं। भूकंपों का अध्ययन सीस्मोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। समान भूकंपीय तीव्रता वाले क्षेत्रों को मिलाने वाली रेखा को समभूकंपीय रेखा आइसोसीज्मल लाइन तथा भूकंपीय क्षेत्रों में एक ही समय पर आने वाले भूकंपों को दर्शाने वाली रेखा को सहभूकंपीय रेखा होमोसीज्मल लाइन कहते हैं। भूकंप का मूल कारण पृथ्वी की संतुलन अवस्था का भंग होना है। प्राय भूकंप कमज़ोर व अव्यवस्थित क्रस्ट के सहारे उत्पन्न होते हैं। भूकंप के इस कारण के अलावा अन्य कारक भी उत्तरदायी हैं। भूकंप के कारण कॉजेज ऑफ़ अर्थक्वेक भूकंप की उत्पत्ति के लिए प्राकृतिक एवं मानवीय दोनों कारकों को उत्तरदायी माना जाता है, परंतु विनाशकारी भूकंप प्राकृतिक कारणों से ही आते हैं। वलन, भ्रंशन, ज्वालामुखी क्रिया, समस्थितिक समायोजन, जलाशय का निर्माण, खानों का धंसना, नाभिकीय विस्फोट आदि के कारण भूकंप की उत्पत्ति होती है। भूकंप की उत्पत्ति को स्पष्ट करने के लिए रीड ने प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत, इलास्टिक रिबाउंड थ्योरी का प्रतिपादन किया है। इस सिद्धांत के अनुसार यदि चट्टानों पर उनकी प्रत्यास्थ सीमा से अधिक दबाव या तनाव पड़ता है तो चट्टानें टूट जाती हैं तथा अपनी मूल स्थिति को पुनः प्राप्त करना चाहती हैं, जिसके फलस्वरूप भूकंप के झटके उत्पन्न होते हैं। भूकंप के कारण प्राकृतिक, मानवजनित, अन्य कारक। प्राकृतिक कारण इस प्रकार से हैं। नंबर एक, ज्वालामुखी क्रिया। ज्वालामुखी एवं भूकंप की क्रिया अंतर संबंधित है, अर्थात ज्वालामुखी उद्गार के साथ भूकंप अवश्य ही आते हैं। ज्वालामुखी क्रिया के दौरान गैस एवं वाष्प धरातल के निचले भाग से बाहर प्रकट होता है, तब भूपटल या क्रस्ट में कंपन उत्पन्न होता है। इस प्रकार तीव्र उद्गार के साथ भूकंप की उत्पत्ति होती है। 1968 में सिसिली द्वीप भूमध्य सागर में ज्वालामुखी क्रिया के कारण भूकंप की उत्पत्ति हुई।
नंबर दो, भ्रंश। विभिन्न भूगर्भिक हलचलों द्वारा भूपटल पर भ्रंश तथा वलन उत्पन्न होते हैं। चट्टानों के मध्य तनाव बल के कारण पृथ्वी पर भ्रंश की उत्पत्ति होती है। तनाव बल की स्थिति में शक्तियाँ दो विपरीत दिशाओं में कार्य करती हैं। इन क्रियाओं के परिणाम स्वरूप पृथ्वी में कंपन उत्पन्न होता है। संपीड़न शक्ति के कारण भूपटल पर मोड़ पड़ जाते हैं, जिससे मोड़दार पर्वतों की उत्पत्ति होती है। पर्वत निर्माण की ये क्रिया जब तीव्रता से व अचानक होती है, तब भूकंप का अनुभव होता है, जैसे हिमालय, अल्प्स, रॉकी तथा एंडीज पर्वतों के क्षेत्र में आने वाले भूकंप। अफ्रीका की भ्रंश घाटी में भी भूकंप अनुभव किए जाते हैं। तीसरा, भू संतुलन में अव्यवस्था। सामान्य भूपटल पर संतुलन की अवस्था पाई जाती है। जब भू संतुलन की अवस्था में क्षणिक या दीर्घकालिक असंतुलन उत्पन्न होता है, तब भूकंप की उत्पत्ति होती है। पृथ्वी के आंतरिक भागों में संतुलन, असंतुलन की व्यवस्थाएँ गतिमान रहती हैं, लेकिन हमेशा भूकंप का अनुभव नहीं किया जाता है। जब ये क्रिया अचानक होती है, तब भूकंप की उत्पत्ति होती है। पृष्ठ संख्या सैतालीस। भू संतुलन की अवस्था में अपरदन के कारक भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि धरातलीय क्षेत्रों में अपरदन की शक्तियों के द्वारा मलबे को समुद्री भागों में निक्षेपित किया जाता है। समुद्री क्षेत्रों में मलबे का निरंतर निक्षेपण होने से वहाँ भार बढ़ जाता है। इसके परिणाम स्वरूप भू संतुलन में अव्यवस्था उत्पन्न होती है। इससे भूकंप की उत्पत्ति होती है। उन्नीस सौ उनचास में हिंदू कुश के पर्वतीय क्षेत्रों में इसी क्रिया के कारण भूकंपों की उत्पत्ति हुई। चौथा, जलीय भार। जल भंडारण वाले क्षेत्रों में अत्यधिक भार के कारण तली के नीचे की चट्टानों में परिवर्तन होता है। मानव निर्मित जलाशयों व बांधों के द्वारा दबाव अचानक बढ़ जाता है तथा भूपटल की चट्टानों में अव्यवस्था उत्पन्न होने से भूकंप की उत्पत्ति होती है। उन्नीस सौ सड़सठ में भारत के कोयना भूकंप का कारण यही जलीय भार था। पांचवा, प्लेट विवर्तनिकी। सामान्यतः भूकंपीय घटनाएँ रचनात्मक, विनाशात्मक एवं संरक्षी प्लेट किनारों के सहारे घटित होती है। रचनात्मक प्लेट सीमांत की स्थिति में जब दो प्लेटें विपरीत दिशा में गतिशील होती है, तब कम दाब के कारण दरारी उद्भेदन से ज्वालामुखी क्रिया के साथ इन क्षेत्रों में भूकंप की उत्पत्ति होती है। लेकिन ये भूकंप साधारण एवं कम गहराई वाले होते हैं। अटलांटिक व हिंद महासागरीय कटकों के सहारे आने वाले भूकंपों की व्याख्या इस प्रक्रिया से संभव है। विनाशात्मक प्लेट सीमांत में जब दो प्लेटें आपस में टकराती हैं, तब ऐसी स्थिति में अधिक घनत्व वाली प्लेट का कम घनत्व वाली प्लेट के नीचे क्षेपित होते समय प्लेटों के टकराव व रगड़ आदि के कारण तीव्र भूकंप आते हैं। इस प्रकार के भूकंप परिप्रशांत मेखला एवं मध्य महाद्वीपीय पेटी में आते हैं। संरक्षी प्लेट गति के फलस्वरूप रूपांतर भ्रंश का निर्माण होता है, जिससे यहाँ तीव्र भूकंप आते हैं।
छठा, गैसों का फैलाव। भूपटल के नीचे गैसों का प्रसार होने से साधारण भूकंप का अनुभव होता है। जब किसी कारणवश भूपटल के नीचे जल पहुँच जाता है तो अत्यधिक ताप के कारण ये जल गैस तथा वाष्प में बदल जाता है। गैस तथा वाष्प ऊपर की ओर गतिशील होता है, जिससे भूकंप की उत्पत्ति होती है। अन्य कारक अदर फैक्टर्स नंबर एक, उल्कापात। नंबर दो, पृथ्वी के घूर्णन एवं परिभ्रमण के अंतर्गत अन्य आकाशीय पिंडों के पृथ्वी पर प्रभाव से होने वाली हलचल। मानवीय कारक ह्यूमन फैक्टर्स नंबर एक, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं के अंतर्गत जल जमाव से उत्पन्न दबाव। नंबर दो, अणु परमाणु बम का परीक्षण। भूकंप के परिणाम, घातक या विनाशकारी, लाभकारी। विनाशकारी परिणाम डिस्ट्रक्टिव रचनात्मक वस्तुओं की क्षति, खनन केंद्र के आंतरिक भागों में आग लगना, भूस्खलन एवं हिमस्खलन, भवन अधिवास नगरों का नष्ट होना, स्थलीय भागों के धसान या उभार से होने वाली हानियाँ। लाभकारी प्रॉफिटेबल परिणाम। नंबर एक, पर्वतों की उत्पत्ति होती है, जो उस क्षेत्र के जलवायु एवं अन्य कारकों हेतु लाभकारी होते हैं, जैसे पर्यटन। पृष्ठ संख्या 48 दूसरा, तटवर्ती क्षेत्रों में भूकंप आने पर जलमग्न भूमि समुद्री सतह से ऊपर जाती है, जिससे उपजाऊ मैदान का निर्माण होता है। तीसरा, तटवर्ती भूमि के नीचे धंसने से बंदरगाहों का निर्माण होता है। चौथा, आकस्मिक भ्रंशन से मूल्यवान खनिज प्राप्त हो सकते हैं। पांचवा, गीजर झरने या घाटी नदियाँ उद्गमित हो सकती हैं। वितरण, डिस्ट्रीब्यूशन। भूकंप की उत्पत्ति एवं वितरण की सर्वाधिक वैज्ञानिक व्याख्या प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के द्वारा की जाती है। इस सिद्धांत के अनुसार अपसारी सीमांत, अभिसारी सीमांत एवं संरक्षी सीमांत तीनों ही भूकंप से प्रभावित होते हैं। इसके आधार पर ही विश्व में भूकंप के तीन मुख्य क्षेत्र हैं। नंबर एक, परिप्रशांत पेटी। ये भूकंपीय पेटी प्रशांत महासागर के चारों ओर महाद्वीपों तथा द्वीपों में स्थित है। इस पेटी में विश्व का तिरसठ प्रतिशत भूकंपीय क्षेत्र सम्मिलित है। ये पेटी दो प्लेटों के अभिसरण सीमांत पर स्थित है। ये नवीन मोड़दार पर्वत एवं ज्वालामुखी क्षेत्र है, इस कारण यहाँ भूकंप आते हैं। दूसरा, मध्य महाद्वीपीय पेटी। ये पुर्तगाल से लेकर तिब्बत, हिमालय तथा दक्षिण पूर्वी द्वीप समूह तक विस्तृत है। इसे महाद्वीपीय पेटी भी कहते हैं। इसके अंतर्गत विश्व का कुल 21 प्रतिशत क्षेत्र सम्मिलित है। ये पेटी नवीन मोड़दार पर्वतों के क्षेत्र में स्थित है, जहाँ मुख्यतः संतुलन मूलक तथा भ्रंशन मूलक भूकंप उत्पन्न होते हैं। भारत का भूकंपीय क्षेत्र इसी पेटी में सम्मिलित है।
इस पृष्ठ पर विश्व का मानचित्र है, जिसमें विश्व भूकंप क्षेत्र दर्शाए गए हैं। अधिक जानकारी के लिए अपने सहयोगियों से संपर्क करें। तीसरा, अटलांटिक महासागरीय पेटी। ये पेटी अटलांटिक कटक के सहारे आइसलैंड से बावेट द्वीप तक विस्तृत है। विश्व का तेरह प्रतिशत भूकंपीय क्षेत्र इस पेटी के अंतर्गत है। चौथा, अन्य क्षेत्र, पूर्वी अफ्रीकी दरार घाटी, जहाँ भ्रंशमूलक भूकंप आते हैं। अंतरा भूकंप क्षेत्र इंट्रा प्लेट सीस्मिक जोन। विश्व में भूकंप के कुछ ऐसे भी क्षेत्र हैं जो प्लेटों के मध्य में स्थित हैं और जिनकी व्याख्या प्लेट विवर्तनिकी के सिद्धांत द्वारा नहीं की जा सकती। उत्तरी चीन, मंगोलिया तथा हवाई द्वीप आदि इसके उदाहरण हैं। अंतरा प्लेट भूकंप के लिए प्लेटों के मध्य मौजूद दरार एवं भ्रंश को उत्तरदायी माना जाता है। पृष्ठ संख्या उनचास। भूकंपीय तरंगों का मापन मेजरमेंट ऑफ सीस्मिक वेव्स। भूकंपीय तरंगों की तीव्रता जिन संवेदनशील यंत्रों द्वारा मापी जाती है उन्हें भूकंप लेखी या सीस्मोग्राफ कहते हैं। भूकंप की तीव्रता को मर्केली स्केल द्वारा मापा जाता है, जबकि भूकंप का परिमाण रिक्टर स्केल द्वारा मापा जाता है। भूकंप की तीव्रता भूकंप के प्रभाव को बताती है, जबकि भूकंप का परिमाण भूकंप के दौरान विमुक्त ऊर्जा की मात्रा को बताता है। रिक्टर स्केल एवं मर्केली स्केल में निम्न अंतर है। रिक्टर स्केल नंबर एक, इसमें शून्य से नौ तक की संख्याएं होती हैं। मर्केली स्केल, इसमें शून्य से बारह तक की संख्याएं होती है। रिक्टर स्केल नंबर दो, ये ओपन एंडेड स्केल है, अर्थात यदि भविष्य में ऐसा भूकंप उत्पन्न होता है जिसमें ज्यादा ऊर्जा विमुक्त होती है तो इस स्केल का मान बढ़ाया जा सकता है। मर्केली स्केल नंबर दो, ये क्लोज एंडेड स्केल है। रिक्टर स्केल नंबर तीन, ये लघु गणितीय पैमाना है जिसमें परिमाण में एक की वृद्धि होने पर तरंगों के आयाम में दस गुना वृद्धि होती है तथा मुक्त ऊर्जा की मात्रा में बत्तीस गुना वृद्धि होती है। मर्केली स्केल नंबर तीन, ये सामान्य स्केल है। रिक्टर स्केल नंबर चार, रिक्टर एक मात्रात्मक स्केल है, अतः इसमें वस्तुनिष्ठता होती है। मर्केली स्केल नंबर चार, ये गुणात्मक स्केल है जिसमें व्यक्तिनिष्ठता सब्लिमिटी होती है। भूकंप तथा भूकंपीय तरंगे, अर्थक्वेक एंड सीस्मिक वेव्स। भूकंप उत्पत्ति केंद्र से विभिन्न प्रकार की भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती हैं, जिनमें पी एस एल तरंगें प्रमुख हैं। इनमें पी तथा एस तरंगों को भूगर्भिक तरंग तथा एल तरंगों को सतही या पृष्ठीय तरंग कहते हैं। इन तरंगों की प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार से हैं। नंबर एक, पी तरंगे। ये प्राथमिक तरंगे कहलाती हैं। इनकी गति सर्वाधिक परंतु आवृत्ति कम होती है। पी तरंगे ठोस, द्रव, गैस तीनों पदार्थों में गति करती है। पी तरंगे ध्वनि तरंगों के समान होती हैं। पी तरंगों को अनुदैर्ध्य तरंग भी कहते हैं।
नंबर दो, एस तरंगे। एस तरंगों को द्वितीयक या गौण तरंग कहते हैं। एस तरंगों की गति पी तरंगों से कम होती है। ये तरंगे केवल ठोस में गतिशील होती हैं। एस तरंगे प्रकाश तरंगों के समान हैं। ये मध्यम तरंग दैर्ध्य वाली तरंगे हैं। एस तरंग को अनुप्रस्थ तरंग भी कहते हैं। पी तथा एस तरंगों की सहायता से ही पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में विश्वसनीय जानकारी प्राप्त हुई है। एल तरंगे, इन्हें पृष्ठीय या सतही तरंगें कहते हैं। एल तरंगों की चाल सबसे कम किंतु आवृत्ति अधिक होती है। लॉर्ड रेले ने एल तरंगों की खोज की। ये तरंगें दीर्घवृत्तीय होती हैं। धरातल पर सर्वाधिक क्षति इन्हीं तरंगों से होती है। पृष्ठ संख्या 50 भारत का भूकंप क्षेत्र, सीज्मिक जोन्स ऑफ़ इंडिया। भूकंप की आशंका की दृष्टि से भारत को पाँच प्रमुख क्षेत्रों, जोन में विभाजित किया गया है। जोन फाइव, अत्यधिक भूकंप से प्रभावित क्षेत्र। इस क्षेत्र में रिक्टर स्केल पर आठ से अधिक के भूकंप की आशंका होती है। कश्मीर घाटी के अतिरिक्त हिमाचल में कुल्लू एवं कांगड़ा घाटी, उत्तराखंड की टिहरी गढ़वाल, चमोली, उत्तरकाशी, उत्तर पूर्वी बिहार, संपूर्ण पूर्वोत्तर भारत, अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा कच्छ क्षेत्र को रखा गया है। जोन चार, इसके अंतर्गत शेष हिमालय तथा विशाल मैदान का उत्तरी भाग सम्मिलित है। जोन तीन, इसमें विशाल मैदान के दक्षिणी भाग नर्मदा, ताप्ती, गोदावरी घाटी क्षेत्र एवं पश्चिमी घाट क्षेत्र को रखा गया है। जोन दो, प्रायद्वीपीय भारत के वे क्षेत्र जो जोन तीन के सीमावर्ती क्षेत्र में स्थित हैं, वे जोन दो के अंतर्गत आते हैं। जोन एक भूकंप रहित है। अतः स्पष्ट है कि हिमालय क्षेत्र भूकंप की दृष्टि से अधिक या अत्यधिक प्रभावित है। इसका कारण है कि भारतीय प्लेट अभी भी दो सेंटीमीटर प्रति वर्ष की दर से गतिशील है तथा इसका यूरेशियाई प्लेट से अभिसरण जारी है। इसके फलस्वरूप हिमालय का उत्थान जारी है। हिमालय की चट्टानें असंतुलित अवस्था में है। इस क्षेत्र में समस्थितिक समायोजन की प्रक्रिया चल रही है। इस क्षेत्र में मेन सेंट्रल थ्रस्ट एमसीटी महान एवं लघु हिमालय के मध्य है। मेन बाउंड्री थ्रस्ट एमबीटी लघु एवं शिवालिक हिमालय के मध्य है तथा हिमालयन फ्रंट फॉल्ट एचएफएफ शिवालिक तथा विशाल मैदान के मध्य स्थित है। इन भ्रंशों की हिमालय में उपस्थिति के कारण विनाशकारी भूकंप उत्पन्न होते हैं। विशाल मैदान क्षेत्र सामान्य से लेकर अधिक भूकंप से प्रभावित है क्योंकि यह हिमालय के निकट स्थित है तथा इस क्षेत्र में भूमि में कई भ्रंश मौजूद हैं। प्रारंभ में प्रायद्वीपीय पठार को भूकंप की आशंका की दृष्टि से मुक्त माना जाता था, परंतु पिछली शताब्दी में लातूर, कोयना कोष्ठक में महाराष्ट्र, जबलपुर कोष्ठक में मध्य प्रदेश तथा 2001 में कच्छ में आए विनाशकारी भूकंप से ये धारणा आधारहीन साबित हुई। इस क्षेत्र में भूकंप के लिए दरार एवं भ्रंश, कोष्ठक में अल्लाह बाँध भ्रंश, कैमरे भ्रंश की उपस्थिति को उत्तरदायी माना जाता है।
नर्मदा भ्रंश घाटी, ताप्ती भ्रंश घाटी, गोदावरी भ्रंश घाटी आदि के अलावा पश्चिमी घाट पर्वत के समानांतर भी भ्रंशन क्रिया होती है। ज्वालामुखीयता, वोल्केनिज्म। सामान्य शब्दों में ज्वालामुखी से तात्पर्य उस दरार अथवा छिद्र से है, जिसके माध्यम से गर्म लावा, गैस, पत्थर के टुकड़े तथा धूल का स्राव होता है। विशिष्ट रूप में ज्वालामुखी वो क्रिया है जिसके अंतर्गत पृथ्वी के भीतर गैस एवं लावा की उत्पत्ति से लेकर पृथ्वी के आंतरिक तथा बाह्य क्षेत्रों में प्रकट होने वाली सभी क्रियाएँ सम्मिलित होती हैं। इस प्रकार ज्वालामुखी क्रिया आंतरिक तथा बाह्य दो रूपों में होती है। आंतरिक भागों में मैग्मा धरातल के नीचे जमकर ठोस रूप धारण करते हैं, जैसे बैथोलिथ, फैकोलिथ। बाह्य भागों में ये क्रिया ज्वालामुखी धरातलीय प्रवाह, गर्म जल के स्रोत, हॉट स्प्रिंग, गीजर तथा धुआरे के रूप में होती है। ज्वालामुखी क्रिया से स्रावित पदार्थ materials discharged from volcanic activity ज्वालामुखी बम। ज्वालामुखी उद्गार में निकले बड़े बड़े टुकड़ों को ज्वालामुखी बम कहते हैं, जिनका व्यास कुछ सेंटीमीटर से लेकर कुछ फीट तक होता है। लैपिली, ज्वालामुखी के टुकड़े जो मटर के दाने या अखरोट के बराबर होते हैं, उन्हें लैपिली कहते हैं। प्यूमिक, इन चट्टानी टुकड़ों का घनत्व जल से भी कम होता है, इसलिए ये जल में तैर सकते हैं। पृष्ठ संख्या इक्यावन। धूल या राख, अति महीन चट्टानी कणों को धूल या राख कहते हैं। ज्वालामुखी उद्गार के अंतर्गत चट्टानों के अति महीन कण पर्वत के पदीय क्षेत्रों फुट हिल्स में सबसे नीचे गिरते हैं। कभी कभी वे ऊपरी सतह पर भी एकत्रित होते हैं। लावा, ज्वालामुखी उद्गार में निकला चिपचिपा या पिघला पदार्थ लावा कहलाता है। अम्ल प्रधान लावा पीला, हल्का तथा सापेक्षतः गाढ़ा होता है, जबकि क्षारीय लावा का रंग गहरा काला, अधिक भार परंतु द्रव्य रूप में सापेक्षतः पतला होता है। ये मैग्मा चेम्बर से निकलकर पायरोक्लास्ट के ऊपरी स्तर का निर्माण करता है। अम्लीय लावा नंबर एक, सिलिका की मात्रा अधिक होती है। क्षारीय लावा नंबर एक, सिलिका की मात्रा कम होती है। अम्लीय लावा नंबर दो, अम्लीय लावा का तापमान कम होता है, हजार डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे। क्षारीय लावा नंबर दो, क्षारीय लावा का तापमान 1100 से 1200 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य होता है। अम्लीय लावा नंबर तीन, अम्लीय लावा की श्यानता अधिक होती है, अर्थात ये अधिक गाढ़ा होता है, अतः इससे ऊँची स्थलाकृति का विकास होता है तथा पर्वत निर्माण की संभावना अधिक होती है। क्षारीय लावा नंबर तीन, क्षारीय लावा की श्यानता कम होती है तथा ये लावा पतला होता है, अतः इसके द्वारा निर्मित स्थलाकृति की ऊंचाई कम होती है तथा ठोस होने से पूर्व ये काफी दूर तक फैल जाता है अतः अतः पठार का निर्माण होता है।
अम्लीय लावा नंबर चार, विश्व में स्रावित लावा का मात्र 10 प्रतिशत अम्लीय लावा है। क्षारीय लावा नंबर चार, विश्व में स्रावित लावा का 90 प्रतिशत क्षारीय लावा है। अम्लीय लावा नंबर पाँच, अम्लीय लावा का उद्गार सामान्यतः एक छिद्र से होता है तथा इसके द्वारा गुंबदाकार या शंक्वाकार ज्वालामुखी पर्वत का निर्माण होता है। विश्व में सर्वाधिक विस्फोटक ज्वालामुखी उद्गार पीलियन प्रकार के ज्वालामुखी में होता है। ये नामकरण मार्टिनिक पीली वेस्टइंडीज के नाम पर रखा गया है। क्राकाटोआ ज्वालामुखी में भी इसी प्रकार का उद्गार होता है। ज्वालामुखी पर्वत के शीर्ष पर स्थित कीपाकार गर्त को क्रेटर के नाम से जाना जाता है। काल्डेरा क्रेटर का ही विकसित रूप है, जिसका निर्माण विस्फोटक उद्गार क्रेटर के फैलाव, लावा के निष्कासन, ज्वालामुखी के धंसाव तथा लंबी अवधि तक होने वाले अपरदन के कारण होता है। इनमें जल भर जाने के कारण झील का निर्माण होता है, जैसे महाराष्ट्र में लोनार झील, इंडोनेशिया में टोबा झील आदि। क्षारीय लावा नंबर पाँच, क्षारीय लावा का उद्गार दरार के माध्यम से होता है। इसके द्वारा लावा पठार का निर्माण होता है, जैसे दक्कन का पठार, किम्बरले पठार, पराना पठार, कोलंबिया पठार, पेंटागोनिया पठार, लाकी पठार, मंगोलिया पठार, साइबेरिया का पठार, इथोपिया का पठार आदि। पायरोक्लास्ट ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत भूपटल पर आए चट्टानों के बड़े टुकड़ों को पायरोक्लास्ट कहते हैं, जो सबसे पहले निकलते हैं। इसलिए प्रायः ज्वालामुखी पर्वत में सबसे नीचे पायरोक्लास्ट ही पाए जाते हैं। ज्वालामुखी पदार्थों के निकास का स्वरूप। Nature of substances vented in volcanic materials. ज्वालामुखी उद्गार, केंद्रीय उद्गार, दरारी उद्गार। केंद्रीय उद्गार। केंद्रीय उद्गार के अंतर्गत लावा पदार्थ किसी निकास मार्ग या छिद्र के माध्यम से सतह पर आते हैं। इसमें अम्लीय लावा की प्रधानता होती है, जिसका गलनांक अधिक होता है। ये सिलिका प्रधान लावा है। ये गीली अथवा चिपचिपी अवस्था में होता है, अतः बाहर आने के लिए इसे नवीन मार्ग की आवश्यकता होती है। बाहर आने के लिए ये भूपटल पर दबाव उत्पन्न करता है, जिससे कंपन और गर्जन के साथ विस्फोट होता है। पृष्ठ संख्या बावन। इस प्रक्रिया से सामान्यतः शंक्वाकार ज्वालामुखी स्थलाकृति का विकास होता है, जिसे ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं। विस्फोट की प्रवृत्ति के कारण शंक्वाकार शिखर पर धंसी हुई स्थलाकृति देखने को मिलती है, जिसे क्रेटर अथवा काल्डेरा कहा जाता है। शीर्ष का ज्वालामुखी छिद्र क्रेटर एक नली द्वारा भूगर्भ से जुड़ा होता है, जिसे ज्वालामुखी नली वोल्केनिक पाइप कहते हैं। इसी नली के आधार में भूगर्भ निर्मित लावा अथवा मैग्मा, जो उद्गार के समय विस्फोट के साथ बाहर निकलता है, संचित होता है।
दरारी या विदर उद्गार। इस प्रक्रिया में लावा पदार्थ दरारों से सतह पर आते हैं। दरारी उद्गार से अधिक पिघले या लगभग तरल अवस्था में रहने वाले मैग्मा बाहर निकलते हैं। इन्हें बाहर आने के लिए नवीन विकास क्षेत्र या उद्गार क्षेत्र की आवश्यकता नहीं होती। ये दरारों के सहारे ही सतह पर आ जाते हैं। इसे क्षारीय लावा या मैफिक लावा कहते हैं। इसमें सिलिका की मात्रा गौड़ होती है। सिलिका की कमी के कारण इसका गलनांक कम तापक्रम का होता है। 900 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापक्रम पर भी ये दरारों से बाहर निकलने की स्थिति में होते हैं। इस प्रक्रिया से बाहर निकले लावा पदार्थ सतह पर तेज़ी से फैलने लगते हैं तथा इनके शीतल होने से मुख्यतः बेसाल्ट प्रधान संरचना तथा सामान्यतः पठारी स्थलाकृति का निर्माण होता है। विश्व में सबसे बड़ा लावा पठार दक्कन का पठार, दूसरा बड़ा पराना का पठार ब्राज़ील, तीसरा कोलंबिया का पठार उत्तरी अमेरिका है। इस प्रकार की आकृति मुख्यतः अंतः प्लेट ज्वालामुखी प्रक्रिया से निर्मित होती है। ज्वालामुखी उद्गार के कारण reasons for volcano eruption number एक, भूगर्भीय ताप में वृद्धि। नंबर दो, अत्यधिक ताप पर दबाव कम हो जाने के कारण लावा की उत्पत्ति। नंबर तीन, गैस तथा वाष्प की उत्पत्ति। नंबर चार, लावा तथा गैस का सापेक्षतः कम घनत्व का होने के कारण ऊपर की ओर प्रवाह। नंबर पाँच, तापीय संग्रह केंद्र हॉटस्पॉट से संवहन तरंगों का लंबवत ऊपर की ओर प्रवाह। नंबर छह, भूपटलीय प्लेटों का बेनी मंडल, बेनी ऑफ़ जोन में पहुंचकर अत्यधिक तापीय प्रभाव के कारण पिघलकर मैग्मा का निर्माण। ज्वालामुखी के प्रकार। इसके दो प्रकार हैं, उद्गार के अनुसार ज्वालामुखी, उद्गार की अवधि के अनुसार ज्वालामुखी। उद्गार के अनुसार ज्वालामुखी के दो प्रकार, केंद्रीय उद्भेदन वाले ज्वालामुखी, दरारी उद्भेदन वाले ज्वालामुखी। उद्गार की अवधि के अनुसार ज्वालामुखी के तीन प्रकार, सक्रिय या जागृत ज्वालामुखी, प्रसुप्त ज्वालामुखी, शांत ज्वालामुखी। केंद्रीय उद्भेदन वाले ज्वालामुखी volcanoes of central eruption type वे ज्वालामुखी जिनके छिद्र का आकार गोल या गोल के समतुल्य होता है तथा जिससे गैस, लावा तथा विखंडित पदार्थ विस्फोटक उद्भेदन के साथ आकाश में काफ़ी ऊंचाई तक प्रकट होते हैं, केंद्रीय उद्भेदन वाले ज्वालामुखी कहे जाते हैं। इस प्रकार के ज्वालामुखी अत्यधिक विनाशकारी होते हैं। इनके धरातल पर प्रकट होने पर भूकंप की उत्पत्ति होती है। विद्वानों ने इन्हें पाँच प्रकार से वर्गीकृत किया है। नंबर एक, हवाई तुल्य। नंबर दो, स्ट्रोम्बोली तुल्य। नंबर तीन, वल्केनियन तुल्य। नंबर चार, पीलियन तुल्य। तथा नंबर पाँच, विसुवियस या प्लीनियन तुल्य।
पृष्ठ संख्या तिरपन। इस पृष्ठ पर इन्हीं पाँचों प्रकार के ज्वालामुखियों के चित्र दर्शाए गए हैं। नंबर एक, हवाई तुल्य ज्वालामुखी। इस प्रकार के ज्वालामुखी का उद्गार प्राय शांत प्रकार से होता है। इसका प्रमुख कारण लावा का पतला होना तथा गैस की मात्रा एवं तीव्रता का कम होना है। इसमें निसृत पदार्थ लावा के छोटे छोटे लाल पिंडों और गैसों के साथ ऊपर उड़ते हैं। इस प्रकार के ज्वालामुखी हवाई द्वीप समूह पर पाए जाते हैं। नंबर दो, स्ट्रोम्बोलियन। ये हवाई तुल्य से अधिक परंतु वल्केनियन से कम विनाशकारी होता है। भूमध्य सागर स्थित सिसिली द्वीप तथा लिपारी द्वीप के स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी इसी प्रकार के हैं। नंबर तीन, वल्केनियन। ये विसुवियस की तरह ही होता है। लिपारी द्वीप के प्रसिद्ध ज्वालामुखी वुल्कैनो के आधार पर इसे वल्केनियन कहा जाता है। पृष्ठ संख्या चौवन। नंबर चार, पीलियन ज्वालामुखी। ये सर्वाधिक विनाशकारी है क्योंकि इसका उद्गार सर्वाधिक विस्फोटक एवं प्रचंड होता है। इसका लावा सर्वाधिक चिपचिपा होता है, इसलिए उद्गार के पश्चात शीर्ष पर लावा की पट्टी जमा हो जाती है, जो कठोर होती है। ये बड़े विस्फोट से ही विखंडित होती है। इसमें सर्वाधिक गैस मुक्त होती है, जिनके प्रभाव से आकाश एवं बादल प्रकाशमान हो जाता है। पश्चिमी द्वीप समूह मार्टिनिक द्वीप पर पीली ज्वालामुखी विस्फोट के कारण इसे पीलियन प्रकार का ज्वालामुखी कहा जाता है। इसके विस्फोट से पुराने शंकु या पर्वत का अधिकांश भाग नष्ट हो जाता है। इंडोनेशिया का क्राकाटोआ तथा फिलीपींस का माउंट ताल इसी प्रकार के ज्वालामुखी पर्वत है। नंबर पांचवा विसुवियस। ये पीलियन के बाद सर्वाधिक विनाशकारी होता है। ये वल्केनियन प्रकार का होता है, परंतु इसमें गैस की अधिक मात्रा के कारण ज्वालामुखी पदार्थ अधिक ऊंचाई तक जाते हैं। इससे निर्मित बादल फूल गोभी की तरह हो जाता है। माउंट विसुवियस इसका सुंदर उदाहरण है। इसका वर्णन सर्वप्रथम प्लीनी ने किया, इसीलिए इसे प्लीनियन प्रकार का ज्वालामुखी भी कहते हैं। दरारी उद्भेदन वाले ज्वालामुखी volcanoes of fissure eruption type. ज्वालामुखी पदार्थ के लावा में जब गैस की मात्रा अधिक नहीं होती है, तब लावा दरार के माध्यम से शांत रूप में प्रवाहित होकर धरातल के ऊपर जमा हो जाता है, जो ठोस रूप में जमकर लावा मैदान या पठार का रूप लेता है। प्रायद्वीपीय भारत में दक्कन का पठार व यूएसए में कोलंबिया का पठार दरारी उद्गार वाले ज्वालामुखी से निर्मित है। उद्गार की अवधि के अनुसार ज्वालामुखी volcanoes according to eruption period. उद्गार के समय तथा उद्गार के बीच अवकाश के आधार पर ज्वालामुखी को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है। नंबर एक, जागृत या सक्रिय ज्वालामुखी। वैसे ज्वालामुखी जिनसे लावा, गैस तथा विखंडित पदार्थ हमेशा स्रावित होते हैं, सक्रिय या जागृत ज्वालामुखी कहलाते हैं। इटली के एटना तथा स्ट्रोम्बोली सक्रिय ज्वालामुखी के उदाहरण हैं।
स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। दूसरा है प्रसुप्त ज्वालामुखी। वैसे ज्वालामुखी जो उद्गार के बाद शांत पड़ जाते हैं तथा उनमें पुनः उद्गार के लक्षण प्रकट नहीं होते, किंतु अचानक उनमें विस्फोट होता है, प्रसुप्त ज्वालामुखी कहलाते हैं। विसुवियस तथा क्राकटोवा प्रसुप्त ज्वालामुखी के उदाहरण हैं। तीसरा है शांत ज्वालामुखी। वैसे ज्वालामुखी जिनका उद्गार पूर्णतः समाप्त हो जाता है तथा उनके मुख में जल भरने से झीलों का निर्माण हो जाता है, शांत ज्वालामुखी कहलाते हैं। शांत ज्वालामुखी में पुनः उद्गार की संभावना नहीं होती है। कोह सुल्तान तथा देमवंद कोष्ठक में ईरान तथा पोपा कोष्ठक में म्यांमार इसी प्रकार के ज्वालामुखी के उदाहरण हैं। ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित स्थलाकृति। Topographies made from volcanic activity. यहाँ इसे एक शाखा सारिणी के द्वारा समझाया गया है। ज्वालामुखी निर्मित स्थलाकृति की दो शाखाएँ, बाह्य स्थलाकृति एक्सट्रूसिव टोपोग्राफी और आभ्यांतरिक स्थलाकृति इंट्रूसिव टोपोग्राफी। बाह्य स्थलाकृति की दो शाखाएँ दर्शाई गई हैं, दरारी उद्गार से निर्मित स्थलाकृति एवं केंद्रीय उद्गार से निर्मित स्थलाकृति। आभ्यांतरिक स्थलाकृति इंक्लूसिव टोपोग्राफी की भी दो शाखाएँ दर्शाई गई है, पाताली एवं मध्यवर्ती। बाह्य स्थलाकृति के अंतर्गत दरारी उद्गार से निर्मित स्थलाकृति की भी दो शाखाएँ दर्शाई गई है, महाद्वीपीय क्षेत्र में दरारी स्थलाकृति एवं महासागरीय क्षेत्र में दरारी स्थलाकृति। पृष्ठ संख्या पचपन। बाह्य स्थलाकृति एक्सट्रूसिव टोपोग्राफी नंबर एक, दरारी उद्गार से निर्मित स्थलाकृतियाँ। दरारी उद्गार द्वारा महाद्वीप तथा महासागर दोनों पर ही स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। नंबर एक, महाद्वीप पर दरारी उद्गार से निर्मित स्थल रूप। पहला, लावा पठार तथा लावा गुंबद। दूसरा, लावा मैदान। नंबर एक, लावा पठार। महाद्वीपों पर ज्वालामुखी के दरारी उद्गार से भूगर्भ से बेसाल्टिक मैग्मा महाद्वीपीय भूपटल पर चादरीय स्वरूप में प्रकट होता है। ये मैग्मा तरल होता है, इसीलिए क्षैतिज रूप से चादरीय स्वरूप में परत दर परत धरातल पर जमता है। यदि इसकी परत की गहराई अधिक होती है तो इसे लावा पठार कहते हैं। भारत में दक्कन का लावा पठार तथा यूएसए का कोलंबिया का पठार इसका सुंदर उदाहरण है। नंबर दो, लावा मैदान। जब लावा की परत की गहराई कम हो तो उसे लावा का मैदान कहते हैं। पुनः लावा के मैदान में अपरदनकारी बलों द्वारा स्थल रूपों का संशोधन होता है, जिससे मेसा तथा बूटी का निर्माण होता है। वस्तुतः लावा के चादरी निक्षेप के पश्चात नदियों द्वारा अपरदन की क्रियाएँ होती हैं। जहाँ पुराने शैल के ऊपर लावा की परत अवरोधक होती है, वहाँ अपरदन नहीं हो पाता है। लावा की पट्टी प्राचीन शैल के ऊपर एक टोपी के समान दृष्टिगत होती है, उसे लावा युक्त मेसा कहते हैं।
रॉकी पर्वत के पूर्व में कोलोराडो प्रांत में बेसाल्टिक लावायुक्त ग्रैंड मेसा मेसा दी माया तथा रॉटन मेसा इसके प्रमुख उदाहरण हैं। लावा मेसा का अपरदन और अधिक हो जाए, जिससे नदी घाटी अति खुले स्वरूप में निर्मित हो तो लावा मेसा का परिवर्तन लावा बूटी में हो जाता है। दूसरा है महासागरीय दरारी स्थलाकृति। महासागरीय दरारी स्थलाकृति के अंतर्गत मुख्यतः मध्य महासागरीय कटक का निर्माण होता है। अपसरण सीमांत पर जब संवहन तरंगे लंबवत ऊपर उठकर भूपटल से टकराकर दो विपरीत दिशाओं में प्रवाहित होती है, तब महासागरीय नितल पर प्रथमतः दरार का निर्माण होता है। इन्हीं दरारों से भूगर्भ का तप्त मैग्मा भूपटल पर प्रकट होता है, जिससे मध्य महासागरीय कटक का निर्माण होता है। मध्य महासागरीय कटक अटलांटिक तथा हिंद महासागरों में स्पष्ट निर्मित हुए हैं, जबकि प्रशांत महासागर में बिखरे अवस्था में निर्मित हुए हैं। नंबर दो, केंद्रीय उद्गार से निर्मित स्थलाकृतियाँ। केंद्रीय उद्गार से शंक्वाकार स्थलाकृति का निर्माण होता है। क्योंकि केंद्रीय उद्गार के अंतर्गत दरारी उद्गार के सापेक्ष ज़्यादा ठोस मैग्मा भूपटल पर प्रकट होता है। केंद्रीय उद्गार से निर्मित स्थलाकृतियों को ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं। इनके शीर्ष पर धसान युक्त आकृति होती है, जिसे क्रेटर कहते हैं, जबकि पर्वत के मध्य ज्वालामुखी नली होती है, जिससे भूगर्भ का तप्त मैग्मा सतह पर आता है। कुछ विशिष्ट स्थलाकृतियाँ जो केंद्रीय उद्गार से संबंधित हैं, वे निम्न प्रकार की हैं। नंबर एक, सिंडर शंकु, सिंडर कोन। नंबर दो, अम्लीय गुंबदाकार स्थलाकृति, एसिड डोम शेप्ड लैंडफॉर्म। तीसरा, क्षारीय गुंबदाकार स्थलाकृति, बेसिक डोम शेप्ड लैंडफॉर्म। चौथा, मिश्रित शंकु, कंपोजिट कोन। पांचवा, आश्रित शंकु या परपोषित शंकु, पैरासाइट कोन। छठा, डॉट गुंबद, प्लग डोम। सातवां, घोंसलादार कैल्डेरा, नेस्टेड कैल्डेरा। आठवां, कैल्डेरा एवं crater, caldera and crater. Number एक, सिंडर शंकु। सिंडर शंकु में पायरोक्लास्ट की प्रधानता होती है। ये सिर्फ़ पायरोक्लास्ट पदार्थ से भी बन सकती है। इसमें लावा के परत की भी हो सकते हैं, लेकिन ये परत बहुत पतली होती है। प्राय छिद्र से सिर्फ़ पायरोक्लास्ट पदार्थ ही बाहर आ पाता है, लावा बाहर नहीं आ पाता। कर्नाटक का पुष्पगिरी पर्वत इसी प्रकार की स्थलाकृति है। पृष्ठ संख्या छप्पन। नंबर दो, अम्लीय गुंबदाकार स्थलाकृति, एसिड डोम। एसिड डोम एक गुंबदाकार स्थलाकृति है। इसमें लावा की अधिकता और पायरोक्लास्ट कम होता है। उदाहरण, हिंद महासागर का रियूनियन द्वीप।
तीसरा, क्षारीय गुंबदाकार स्थलाकृति, बेसिक डोम। क्षारीय गुंबदाकार स्थलाकृति बहुत कम निर्मित होती है। जावा द्वीप एवं शील्ड द्वीप इसके अच्छे उदाहरण हैं। क्षारीय गुंबदाकार की ऊंचाई सापेक्षतः अम्लीय गुंबदाकार से कम होती है, परंतु बेसिक डोम का फैलाव ज़्यादा होता है। क्षारीय गुंबदाकार स्थलाकृति में पायरोक्लास्ट कम होते हैं, अतः ऊंचाई कम होती है। चौथा, मिश्रित शंकु। मिश्रित शंकु मुख्य रूप से सुसुप्त ज्वालामुखी की विशेषता है। इस शंकु में उद्गार एक बार न होकर रुक रुक कर कुछ समय पश्चात क्रमशः होता रहता है। इसीलिए इसमें पायरोक्लास्ट तथा ठोस लावा के कई क्रमिक स्तर होते हैं, जिससे शंकु की ऊंचाई भी अत्यधिक होती है। इसका विकास सिर्फ़ सुसुप्त ज्वालामुखी में ही संभव है। फ्यूजियामा पर्वत इसका अच्छा उदाहरण है। फ्यूजियामा पर्वत में लावा तथा पायरोक्लास्ट के तीन तीन स्तर हैं। इटली का एटना पर्वत भी इसका अच्छा उदाहरण है। सुसुप्त ज्वालामुखी का क्षेत्र प्राय भूकंप का क्षेत्र होता है। इस प्रकार के ज्वालामुखी पर्वत धात्विक खनिज हेतु जाने जाते हैं। पांचवा, परिपोषित शंकु। इस प्रकार के ज्वालामुखी पर्वत में मुख्य निकास नली वेन के अगल बगल से भी उद्गार होता है, जो उप निकास नली सब वेन्स के रूप में होता है। इसमें बहुत सारी उप निकास नली सब वेन्स हो सकती हैं। नली में अक्सर कीमती पत्थर व धात्विक खनिज मिलते हैं। एटना पर्वत इसका अच्छा उदाहरण है। छठा, डॉट गुंबद। डॉट गुंबद वो स्थलाकृति है जो क्रेटर तथा कैल्डेरा के मध्य होती है। ये डाइक का ऊपरी भाग होता है। इसका निर्माण तब होता है जब ज्वालामुखी की मुख्य निकास नली की अपेक्षाकृत अधिक घनत्व का बेसाल्टिक पदार्थ शेष रह जाता है, जबकि उसके चारों ओर का ज्वालामुखी पदार्थ अपर्दित हो जाता है। न्यू मैक्सिको स्टेट में माउंट टेलर स्थलाकृति तथा लेक निकारागुआ में अवस्थित स्थलाकृति इसके अच्छे उदाहरण हैं। सातवां, घोंसलादार कैल्डेरा। इस प्रकार के ज्वालामुखी पर्वत में भी उद्गार रुक रुक कर क्रमिक रूप से होता है। अपर्दनकारी शक्तियों द्वारा अपर्दन के कारण क्रेटर कैल्डेरा में परिवर्तित होता रहता है, जिससे कैल्डेरा के अंदर कई क्रेटर होते हैं। इसलिए इसे शंकु के अंदर शंकु स्थलाकृति भी कहते हैं। फ्यूजियामा पर्वत इसका अच्छा उदाहरण है। आठवां, क्रेटर एवं कैल्डेरा। वस्तुतः ज्वालामुखी पर्वत के अंतर्गत ही इनका निर्माण होता है, परंतु अपर्दन के पश्चात कई क्रेटर जब कैल्डेरा में परिवर्तित हो जाते हैं, तब उनकी पहचान विशिष्ट स्थलाकृति के रूप में भी की जाती है। क्रेटर ज्वालामुखी पर्वत के शीर्ष पर एक धंसी हुई छोटी स्थलाकृति है, जबकि कैल्डेरा बड़ी आकृति है, जो क्रेटर के अपर्दित होने के पश्चात निर्मित होती है। क्रेटर जब अपर्दित होता है तो स्वतः उसका आकार बड़ा हो जाता है और कैल्डेरा बन जाता है। निकारागुआ पहले क्रेटर ही था, जो वर्तमान में कैल्डेरा हो गया। इसी प्रकार महाराष्ट्र की लोनार झील तथा राजस्थान की पुष्कर झील भी कैल्डेरा के उदाहरण हैं।
आभ्यांतरिक स्थलाकृति इंट्रूसिव टोपोग्राफी जब ज्वालामुखी उद्गार के अंतर्गत मैग्मा भूपटल पर प्रकट न होकर धरातल के अंदर ही शीतल होकर ठोस हो जाता है तो उससे अंतर्वर्ती या आभ्यांतरिक स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। ये पुनः दो प्रकार की होती है। नंबर एक, पातालीय अंतर्वर्ती स्थलाकृति। नंबर दो, मध्यवर्ती अंतर्वर्ती स्थलाकृति। नंबर एक, पातालीय अंतर्वर्ती स्थलाकृति। इस प्रकार की स्थलाकृति का निर्माण भूगर्भ में अत्यधिक गहराई पर होता है। इसके निर्माण में भाग लेने वाला मैग्मा अति मंद गति से शीतल होता है। इसी कारण ये रवेदार होता है। ग्रेनाइट पातालीय आग्नेय शैल का अच्छा उदाहरण है। दूसरा, मध्यवर्ती अंतर्वर्ती स्थलाकृति। भूगर्भ का तरल मैग्मा जब ऊपर की ओर प्रवाहित होता है, तब भूपटल पर प्रकट होने के बजाय भूगर्भीय दरारों, नालियों तथा छिद्रों आदि में शीतल होकर ठोस हो जाता है, जिससे मध्यवर्ती अंतर्वर्ती स्थलाकृति का निर्माण होता है। Batholith, laccolith, phacolith, lopolith, sill, sheet तथा डाइक इसके उदाहरण हैं। पृष्ठ संख्या सत्तावन। नंबर एक, बैकोलिथ। ये लंबे, असमान तथा उभरे हुए गुंबद के आकार के होते हैं, जिनके किनारे पर्याप्त खड़ी ढाल युक्त होते हैं। इनका आधार तल अधिक गहराई में होता है। अपर्दन द्वारा इनका ऊपरी भाग दिखाई देने लगता है। इसके निर्माण में ग्रेनाइट का प्रमुख योगदान रहता है। दूसरा, लैकोलिथ। ये लावा निर्मित वृहद आकार की उत्तल ढालयुक्त अंतर्वर्ती स्थलाकृति है। ये परतदार चट्टानों के बीच में पाई जाती है। जब लावा का उद्गार होता है तो गैसों के ज़ोर से परतदार शैल की ऊपरी परत उत्तल चाप का रूप धारण कर लेती है, जिसके नीचे खाली जगह में ज्वालामुखी राख, गैस तथा लावा भरकर ठोस हो जाता है। इसके किनारे झुके हुए होते हैं। तीसरा, फैकोलिथ। मोड़दार पर्वतों की अपनति व अभिनति में शीतल हुए लावा निर्मित आग्नेय शैल को फैकोलिथ कहते हैं। चौथा, लोपोलिथ। ये एक छिछला बेसिन युक्त अंतर्वर्ती स्थलाकृति है। जब लावा का जमाव धरातल के नीचे अवतल आकार वाले छिछले बेसिन में होता है तो तस्तरी नुमा स्थलाकृति का विकास होता है, जिसे लोपोलिथ कहते हैं। पांचवा, सिल एवं शीट। ये परत के रूप में आग्नेय शैल का समूह होती हैं। जब लावा का जमाव परतदार या कायांतरित शैलों की परतों के बीच होता है तथा इस जमाव की मोटाई ज़्यादा होती है तो इसे सिल तथा बहुत पतली सिल को शीट कहते हैं। छठा, डाइक। ये प्राय सिल की तरह होती है। ये आग्नेय शैल का आंतरिक रूप होती है। इस पृष्ठ पर प्रमुख आग्नेय शैल के रेखाचित्र दर्शाए गए हैं, जिसमें लैकोलिथ, बैथोलिथ, फैकोलिथ, सिल एवं शीट तथा डाइक के रेखाचित्र हैं।
ज्वालामुखी का विश्व वितरण world wide distribution of volcanoes भूगर्भ में सभी क्षेत्रों में सामान्यतः 100 से 200 किलोमीटर की गहराई के बीच मैग्मा चैम्बर स्थित है, परंतु सभी क्षेत्रों में ज्वालामुखी क्रिया नहीं होती है। जब भ्रंश या दरार के निर्माण के कारण दबाव में कमी आती है तो चट्टानों के द्रवणांक बिंदु मेल्टिंग पॉइंट में कमी आने से चट्टानों के पिघलने का कारण इनके आयतन में वृद्धि होती है। ये पिघली चट्टानें दुर्बल धरातल को तोड़कर ज्वालामुखी का निर्माण करती हैं। पृष्ठ संख्या अट्ठावन। वैसे क्षेत्रों में जहाँ दो भूखंड आपस में टकराते हैं, वहाँ भी धरातल के दुर्बल हो जाने के कारण ज्वालामुखी उत्पन्न होते हैं। इस प्रकार के ज्वालामुखी की उत्पत्ति की व्याख्या प्लेट विवर्तनी के सिद्धांत के द्वारा की जा सकती है। इस सिद्धांत के अनुसार अपसारी सीमांत तथा अभिसारी सीमांत दोनों ही क्षेत्रों में ज्वालामुखी की क्रिया होती है। अतः विश्व में ज्वालामुखी की पेटियाँ इन्हीं सीमांत क्षेत्रों में स्थित हैं, जो इस प्रकार से हैं। नंबर एक, परिप्रशांत महासागरीय मेखला। इसे ही प्रशांत महासागर की अग्नि मेखला कहते हैं। ये मेखला अंटार्कटिक के अरेबस पर्वत से शुरू होकर दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट के सहारे, खासकर एंडीज पर्वत के ज्वालामुखी को सम्मिलित करके पश्चिमी तटीय भागों के सहारे अलास्का तक पहुंचाती है। यहाँ से यह श्रृंखला मुड़कर एशिया के पूर्वी तटीय भाग के सहारे जापान द्वीप तथा फिलिपाइन द्वीप समूह के ज्वालामुखी पर्वतों को सम्मिलित करती हुई पूर्वी द्वीप समूह पहुंचकर वहाँ मध्य महाद्वीपीय पेटी से मिल जाती है। इसके अंतर्गत 22 प्रमुख ज्वालामुखी पर्वत हैं। माउंट कोटोपैक्सी विश्व का सबसे ऊँचा ज्वालामुखी पर्वत। इक्वेडोर के ज्वालामुखी विश्वविख्यात हैं। इसी मेखला में निम्नलिखित ज्वालामुखी पर्वत अवस्थित है। जापान का फ्यूजियामा, फिलीपींस का माउंट ताल एवं मयान, यूएसए का मैकिनले, शास्ता, रेनियर तथा हुड, मध्य।